केक्स, कपकेक्स, आयस्क्रेम्स इस तरह के बहुत सरे डेजर्ट्स को डेकोरेट करने के लिए जो स्प्रिंकिल्स यूज किया जाते हैं उसको बड़ी आसनी से सिफ और सिफ एक इंग्रेडियन के साथ आप घर पर ही बना सकते हैं देखिए इसको बनाने के लिए मैंने एक मि पानी को इसमें डाल दीजिए और इसको बहुत ही अच्छे से मिक्स करते जाना है हमें एक बहुत ही बड़ी आसा पेस्ट बन जाएगा अगर आप पानी ज्यादा डाल देंगे तो आपके स्प्रिंकिल्स जो है वो ठीक से नहीं बनेंगे तो देखिए इस तरह से बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद हमारे स्प्रिंकिल्स के मिक्शर का कंसिस्टेंसी इस तरह कच्छा ही है हमें उसके बाद इसको मैं चार पोशन में डिवाइड कर रही हूं तो एक पोशन में डाल रही हूं और एक में ग्रीन और एक में लेमन एलो और एक में रोज में रखना है और उसके बाद एक पाइपिंग बैक को ले लिजे अगर आपके पास हो वनना आप इस तरह के कोई भी एमटी दूद के पैकट जो होती ही घर पर उसको भी ले सकते हैं उसमें एक मिक्षर को डाल दीजिए और इसको एक रपर बैंड के मदद से टाई करके सामने थोड़ा सकत लगा लीजिए और इसके बाद इसको बटर पेपर इस तरह से लाइन की तरह डाल लीजिए एक बात का धियान रखिए जब तक आप एक मिक्षर डालेंगे दूसरा कलर का जो मिक्षर है वो थोड़ा से ड्राई होगा इसके लिए आप इसमें पानी मत आड़ क की तरह डाल लिया है आप जिस शेप में इसको डालना चाहते हैं उस शेप में हम पर डाल सकते हैं तो इसको अब हमें तीन घंटों के लिए सूपने के लिए रखना है तो तीन घंटों के बाद बस फैन की हवा के नीचे अच्छे से सूख जाएंगे और तीन घंटों के बा बाद इसको प्लेट में डिमॉल्ड कर सकते हैं आप देखिए जीली जो स्प्रिंकल्स है वो लोकर आ रहे हैं देखाना आपने कितने आसानी से सिफा उसिफ एक इंग्रेडियन के साथ हम इन स्प्रिंकल्स को बना कर यूज कर सकते हैं तो आप भी जरूर इनको बनाईए और अपने केक डेकरेशन में और कपकेक्स, आइसक्रेम्स कई सारे डेजर्ट में आप इनको डेकरेट करने के लिए इस्तमाल कर सकते हैं आप इनको बहुत ही लंबे समय तक एक एड़ेट कंटेनर में रखके स्टोर भी कर सकते हैं रच्पी अच्छ लगी हो तो लाइक